सात मई को मतदान होना है और सबकी कोशिश है कि लोग ज्यादा से ज्यादा संख्या में पहुंचकर शत प्रतिशत मतदान करें। आप इसके लिए एक बड़ा प्रयास किया गया ग्वालियर जिला प्रशासन की ओर से। मैं बात कर लेता हूं ग्वालियर कलेक्टर रुचिका सिंह चौहान से कि आखिर इस प्रोग्राम के जरिए क्या बड़ा संदेश मैडम देने की कोशिश की गई है।
इतने दिनों से बस एक ही संदेश देने का प्रयास कर रहे हैं कि आने वाली सात मई को हम सभी लोगों को मतदान करना है और ग्वालियर जिले का नाम रोशन करना है। हम लोग कहीं ना कहीं थोड़े से वोटर टर्नआउट में पिछड़े हुए हैं, तो हमको ऐसा लगा कि इलेक्शन कमीशन जैसा चाहता है कि सभी मतदाता आगे आए, तो एक प्रयास है अर्बन यूथ को, अर्बन पॉपुलेशन को एंगेज करने का। एक मॉर्निंग चुनावी राहगिरी के रूप में एक कार्यक्रम आज आयोजित किया था। इसमें physical activities, cultural activities, food zone, fun activities, adventure activities, ये सभी इनकॉर्पोरेट करी गई थी और uh, मुझे लगता है कि एक अच्छा आउटपुट हमें इसका देखने को मिलेगा।
अब आप गिने चुने दिन बचे हैं मतदान के लिए, आगे और क्या चरणबद्ध तरीके से क्या लोगों को जागरूक करने के लिए, क्या जो लोग यहाँ आए उनको क्या मैसेज दिया, वो जाएंगे गली मोहल्ले कॉलोनी में क्या कहें?
बिल्कुल, मैंने ये कहा कि आज जो भी व्यक्ति आज यहाँ पर आए हैं वो मतदान के दिन कम से कम जाकर के अपने साथ साथ फैमिली और पड़ोसियों को एटलीस्ट पच्चीस लोग, हर व्यक्ति यदि पच्चीस से पचास लोगों को मोटिवेट करे और मतदान के लिए लेके आए तो बहुत ही सार्थक होगा। और जैसा कि आपने पूछा, अब आने वाले दिनों में हम अपनी कैंपेन को अब हम माइक्रो लेवल पर ले जाएंगे, यानी कि अब हम door to door, knocking on the door, Dastak अभियान, इस प्रकार की कोई चीज प्लान करेंगे।
मैं देख रहा हूँ इस थीम रोड पे पूरा आपने बाजार सजा दिया है और हर बाजार के पीछे एक सात मई को मतदान करें, वोट इंडिया और जागरूकता अभियान के जरिए आज जो दुकानदार आए, जिन लोगों ने यहाँ पर अपने अलग अलग स्टॉल लगाए हैं, आ, क्या उन्होंने भी संदेश दिए जो जो यहाँ पहुंचे उनसे?
बिल्कुल संदेश दिए और मैं आपको करेक्ट करना चाहूंगी, दुकानदार नहीं है, सब हमारे सोसाइटी का पार्ट है। जैसे अभी हम यहाँ पर आ, कला कला महाविद्यालय के स्टूडेंट्स का देख रहे हैं, तो it is their work, तो एक पब्लिक प्लेटफॉर्म है उनके वर्क को शोकेस भी करने का, साथ साथ हमारे मतदान का जो उद्देश्य है और जो मैसेज है उसको सभी तक पहुंचाने का।
बिल्कुल, देखिए समाज के हर लोग जुड़े हैं क्योंकि सबका उद्देश्य यही है कि लोग बढ़ चढ़कर मतदान में हिस्सा लें और इस लोकतंत्र के पर्व को उत्सव के रूप में मनाएं। Vinod Sharma, news state, Gwalior.